नमस्कार, आपका स्वागत है। कामदेव ने बताए हैं संभोग के सही नियम। इन नियमों का पालन करने से जल्द होगी संतान की प्राप्ति। कामदेव ने बताया है कि कैसे औरतों के साथ नहीं करना चाहिए संबंध। कामदेव हिंदू धर्म में एक देवता का स्थान ग्रहण करते हैं, लेकिन इन्हें सामान्य तौर पर पूजा नहीं जाता है। कामदेव को संभोग का और वासनाओं का देवता माना जाता है, जो मनुष्यों में वासना की उत्पत्ति करते हैं। कामदेव ने कामसूत्र नामक ग्रंथ में संभोग के नियमों के बारे में संपूर्ण जानकारी दी है। कामदेव ने कामसूत्र में पुरुषों को किन महिलाओं के साथ संभोग नहीं करना चाहिए, इसके बारे में भी बताया है। साथ ही संभोग के वो नियम बताए हैं जिनका पालन सभी विवाहित दंपति को सुखमय गृहस्थ जीवन के लिए अवश्य ही करना चाहिए। बिना नियमों का पालन करे किया गया संभोग रोगों को उत्पन्न करने वाला होता है। जो महिला और पुरुष संभोग के नियमों का पालन नहीं करते हैं, वो जल्दी ही गुप्त रोगों से ग्रासित हो जाते हैं। वही बहुत से दंपतियों को संतान की उत्पत्ति नहीं हो पाती है। ऐसे में कामदेव ने कामसूत्र में जिन संभोग के प्रमुख नियमों के बारे में बताया है, उन्हें महिला और पुरुषों को अवश्य ही जानना चाहिए, जिनसे उनकी सभी समस्याओं का समाधान हो सके। तो चलिए जान लेते हैं संभोग के प्रमुख नियमों के बारे में। पहली बात, कामदेव के अनुसार संभोग करने का पहला नियम होता है कि कभी भी मासिक धर्म में आई हुई स्त्री के साथ संभोग नहीं करना चाहिए। जिस स्त्री का मासिक धर्म का समय चल रहा होता है, उसके साथ संभोग करने से पुरुष अनेकों रोगों से पीड़ित हो जाता है। दूसरी बात, संभोग करने का दूसरा नियम है कि कभी भी स्त्री को पेट के बल लेटाकर उसके साथ संबंध नहीं बनाना चाहिए। ऐसा करने से गर्भ में संतान की उत्पत्ति नहीं हो पाती है। साथ ही ऐसा करने से महिलाओं की प्रजनन क्षमता धीरे धीरे कम होने लगती है। तीसरी बात, संभोग करने का तीसरा नियम यह है कि ऐसी महिला के साथ कभी संभोग नहीं करना चाहिए जिसकी योनि दूषित होती है, अर्थात जिसकी योनि पर किसी भी प्रकार का संक्रमित रोग होता है। ऐसी स्त्री के साथ संभोग करने से व्यक्ति स्वयं इस रोग से पीड़ित हो जाता है। चौथी बात, कामसूत्र के अनुसार संभोग करने का चौथा नियम है कि उन महिलाओं के साथ कभी भी शारीरिक संबंध स्थापित नहीं करना चाहिए जिनका आचरण खराब हो, जो दिन भर मैली कुचली रहती है और अपने शरीर को गंदा रखती है। ऐसी औरत के साथ किया गया संभोग रोगों को अपनी ओर बुलाता है। पांचवी बात, संभोग करने का पांचवा नियम है कि उन महिलाओं के साथ कभी संभोग नहीं करना चाहिए जो महिलाएं अधिक पतली या कमजोर होती है या फिर जिनके शरीर पर अधिक चर्बी होती है। साथ ही जिन महिलाओं ने संतान को जन्म दिया है या उन्हें दूध पिलाती है, ऐसी महिलाओं के साथ संभोग करने से पुरुष की आयु कम होती है। छठी बात, संभोग करने का छठवां नियम है कि दंपति को कभी भी संक्रांति, अमावस्या, एकादशी, सूर्य ग्रहण या चंद्र ग्रहण के समय संभोग नहीं करना चाहिए।
सातवीं बात, संभोग करने का सातवां नियम है कि पुरुषों को महिलाओं की योनि के अलावा उसके मलद्वार या मुंह के माध्यम से संभोग नहीं करना चाहिए। साथ ही किसी भी दंपति को रात्रि को ही संभोग करना चाहिए। सुबह के समय या ब्रह्म मुहूर्त में कभी शारीरिक संबंध नहीं बनाना चाहिए। ऐसा करना अशुभ फलदायक होता है। आठवीं बात, भाई की पत्नी, माता, बहन, गुरु की पत्नी, मित्र की पत्नी, इन स्त्रियों के साथ कभी भी शारीरिक संबंध नहीं बनाना चाहिए और सद्गुणी पुरुषों को वैश्याओं के द्वार पर कभी नहीं जाना चाहिए, क्योंकि वैश्याओं का द्वार चोर, ठग, नीच और नट इनके थूकने का ठिकाना होता है। ऐसे द्वार पर जाने पर पुरुष स्वयं के चरित्र का विनाश कर लेता है। कामदेव के अनुसार जो पुरुष संभोग की इन सात नियमों का पालन करता है, उस पुरुष को यश, बल, बुद्धि आदि की प्राप्ति होती है। साथ ही ऐसे पुरुष को वृद्धावस्था भी देर से आती है। जो पुरुष वासना में लिप्त होकर संभोग के किसी भी नियम का पालन नहीं करता है, ऐसे पुरुष की शारीरिक और मानसिक क्षमता धीरे धीरे समाप्त होने लगती है। कुछ समय बाद उसकी धातु भी कमजोर हो जाती है और उसकी सभी इंद्रिय और आंखें निष्क्रिय हो जाती है। ऐसे वासना से लिप्त पुरुष जल्द ही आयुहीन हो जाता है। इस प्रकार से कामदेव मनुष्य को यह नियम बताते हुए कहते हैं कि मनुष्य को विवाह से पहले ब्रह्मचर्य का पालन करना चाहिए। विवाह के पश्चात संतान प्राप्ति हेतु पत्नी के साथ शारीरिक संबंध बनाना चाहिए और वृद्धावस्था में मनुष्य को ब्रह्मचर्य का पालन करते हुए ईश्वर में ध्यान लगाना चाहिए। इस प्रकार से जो मनुष्य अपना जीवन व्यतीत करता है, उसकी आयु में वृद्धि होती है। तो दोस्तों, उम्मीद है यह जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट में जय कामदेव अवश्य लिखें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।